Hello everyone, welcome to my channel, मैं हूँ राधिका, हम बहुत ज़्यादा परिसान हो जाते हैं अपने बालों को लेकर, हमारे जो बाल होता है, उसके पीछे हम ना जाने कितने ही पैसे खर्च कर देते हैं, लेकिन हमारे जो बालों की समस्या होती है, वो दूर नहीं होती है, जिस प्रोट के बारे म आपको पता चलेगा, तो आपको यकिन मानिए, यह आपको बहुत ज़्यादा ही पसंद आने वाला है, और मैं जिस प्रोट के बारे में बात करने जारी हूँ, वो है यह नेचर, श्योर का जोंक तेल, और आपको तो आपको आजीब लग रहा हो, क्योंकि यह जोंक तेल है, जी हाँ, यह वही जोंक तेल है, जो काले काले जोंक रहते हैं, जो बरसात की दिनों में हमें देखने को मिलता है, और आपको एक बात बताओं, यह जो जोंक तेरेपी एक आपने सुना होगा, वो बहुत ही कोशली होते हैं, वो हमारे मतलब की नॉर्मल हम जैसे लोगों का ही होता है, वो बहुत महंगे होते हैं, और बहुत कम ही लोग वो करवाते हैं, लेकिन यह जो नेचर श्योर का जोंक तेल है, यह बिलकुल अफोर्डेवल है, मैं अपने चैनल पे वही चीज़े दिखाती हूँ, जो मतलब की मेरे जैसे लोग अफोर्ड कर सके, तो इसकी अ पास पास ही मिलेगा ओफर में, और जब मैं इसके फायदों के बारे में आपको बताऊंगी, आपको विश्वास ही नहीं होगा कि यह इतने काम की चीज़ है, तो हम सब जानते हैं कि हमारे बाल बहुत ही नाजुक होते हैं, बहुत जल्दी ज़ड़ जाते हैं, बहुत ज़ बहुत जल्दी भड़े होते हैं, लेकिन मेरे बाल की जो ग्रोथ है वो बहुत लेट से होते हैं, और आपको मैंूंसे जाल κάν होते हैं, और जहां हैं कि हमारे हैं, बहुत जल्दी बैद बाल को बुद ज़ड़ एं, और बहुत लोग के जो बाल होते हैं ब मतलब कि बहुत जल्दी is often और किसी कि बाल बहुत लेट से ग्रोथ होते तो ऐसा अगरिवे साथ भी होत ist लुगा तो यह जोंक का तेल आपके लिए बहुत ज़यादा करे सैं सबसेशे हैं और सबसे बड़ी बात इस तेल का ये है कि हमारे सभी लोग के जो डेंडरफ की प्रॉब्लम होती है वो उससे हम बहुत ज़्यादा परिशान होते हैं डेंडरफ से ना जाने हमारे बालों से कितना ज़्यादा परिशानी होता है मतलब कि एक तरह से डेंडरफ बिमारी ही समझे उसमें ये बहुत ज़्यादा वक करता है क्योंकि डेंडरफ से ये जोग का तेल फाइट करता है और फंगस को दूर करता है और ये जोग तेल का सबसे बड़ा जो फाइदा है जिसके लिए बहुत लोग ठेरेपी भी करवाते ह जोग थेरेपी जिसका नाम है वो जो ऐलोपेशिया का सिकार हो जाते हैं या फिर गंजपन का सिकार हो जाते हैं उसके लिए ये बहुत ज़्यादा फाइदेमंद होता है और ऐसा भी बिल्कुल नहीं है कि इसे हम लगाना स्टार्ट करेंगे और हमारा गंजपन दूर हो वाहां से बाल उगना ही बंद हो जाता है यह तील बहुत ज़्यादा करता है उसमें और जो अलेपशिया का शिकार हो गाया है और बहुत ज्यादा परिसान है तो आप इस तेल का यूज कर सकते हो और बहुत ही अफोडिवल प्राइसी मिल रहा है तो चलिए इस तेल को मैं open करके दिखाती हूँ ये कैसा हमें receive होता है ये कुछ इस तरीके का प्लास्टिक का बोटल में हमें मिलता है और प्लास्टिक का सही रहता है ना गिरने का डर है और गिर भी जाये तो फिर तूटने का डर नहीं है लेकिन ये जो oil है इसकी जो खुस्बू है वो थोड़ी सी strong है और आपको त्वस अजीब लग रहा होगा लेकिन सच मानिये जो चीजे आसानी समय मिल जाती है उसका उतना फायदा नहीं होता है जैसे कि हम बहुत सारे ओयल यूज किये ही होंगे अपने बालो के लिए जो एक से एक बढ़कर खुसबू उसमें रहती है उसकी सुगन से ही पुरा बालो को महका देती है लेकिन वो फिर वर्क नहीं करता है लेकिन यह जो जो जोंक का तेल है इसकी खुसबू आपको वैसी न और यह 100% नेचुरल है इसमें कोई केमिकल नहीं है तो चलिए अब मैं इसे बताती हो कि इसे हमें कैसे यूज करना है जैसे कि हमें कल अपने हैर को वास करना है तो आज रात को ही हम जब सोने जाएंगे तभी इसे हम अपने बालों में मसाज करेंगे और ओल को लगा कर जो हमा मसाज करना ही है उसके बाद बस बालों को सुबह वास कर देना है और इसको रीगूलर इस्तेमाल करने से आपके बाल मजबूत हो जाएंगे साइनी हो जाएंगे और सबसे अच्छी बात है कि डेंडरफ हमारे बालों से हटा देगा तो देखा आपने इस जोक तेल को लगान जाएंगे देगा से हो जाएंगे बालों से हो जात में झेल के तो जाएंगे भुभास कर देखा ह syllabus को जाएंगे मैं यार्फ बालों से अटार लगाना ही है है